आशी जी, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका। और पेरिस, हाँ, पेरिस ओलिम्पिक का दौर जारी है और भारत के खाते में शूटिंग में आ रही हैं एक के बाद एक उपलब्धियां।
धन्यवाद।
मनु भाकर ने पहले 10 मीटर में, उसके बाद फिर डबल्स में, और अब ये जो नई उपलब्धि आज मिली है उसके बारे में क्या कहना चाहती हैं स्वप्निल को जो मिली है?
सो स्वप्निल कुसाले आज उनका ब्रॉन्ज आया और जब से ओलंपिक्स हो रहे हैं इंडिया में आज तक कभी भी किसी ने थ्री पी में मेडल नहीं लिया इंडिया में से।
हम्म हम्म।
तो जो जो मनु का इवेंट है उसमें पहले भी मेडल आ चुका है और सरबजोत के इवेंट में पहले मेडल आ चुका है, बट थ्री पी जो मेरा भी इवेंट है उसमें आज तक कभी मेडल नहीं आया ओलंपिक्स में। तो ये पहला मेडल होगा जो इंडिया को स्वप्निल कुसाले के थ्रू मिला है और I am really very very happy.
तो मतलब शूटिंग का जो भविष्य है भारत का, वो आप क्या देख रही हैं आने वाले समय में, किस प्रकार से और चमकदार होने वाला है?
सो shooting तो एक um, इंडिया की बहुत बड़ा एक पावर बन गया है because uh, अभी तक जितने भी मेडल uh, आए हैं वो अभी तीनों मेडल शूटिंग से ही आए हैं।
हम्म।
सो shooting जो वर्ल्ड कप्स और वर्ल्ड चैंपियनशिप में जो हम लोग परफॉर्म करते हैं और मेडल आते हैं वो चीज़ अब ओलंपिक में भी देखने को मिल रही है। तो ऑब्वियसली धीरे धीरे um, बहुत ही ज्यादा एक सुपर पावर बन गया है शूटिंग फॉर इंडिया और uh, आगे ओलंपिक्स में और भी I guess बहुत सारे मेडल देखने के लिए मिलेंगे।
और हमने देखा था कि ओलंपिक में जाने से पहले पूरा जो शूटिंग का दल था वो राजधानी भोपाल में प्रैक्टिस कर रहा था, साई में, शूटिंग एकेडमी में। तो ये कितना कारगर सिद्ध हुआ है इस पेरिस ओलिम्पिक के लिए?
तो जो भोपाल की जो एकेडमी है वो एशिया में नंबर वन चल रही है अभी, जो सबसे अच्छी एकेडमी बना के रखा है उन्होंने भोपाल में, वर्ल्ड क्लास।
जी।
सो वहाँ पे ट्रेनिंग करना एक बहुत ही अच्छा आइडिया था because वहाँ पे पूरे इंडिया में सिर्फ एक ही क्लोज रेंज है जहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो कि भोपाल में है। और um, तो ये लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करके गए और ये बहुत ही अच्छा आइडिया था because पिछले वाले ओलंपिक्स तक वो रेंज बनी नहीं थी, लेकिन अब वो रेंज बनी और इन लोगों ने प्रैक्टिस किया और गए, तो वो काफी अच्छा है।
हम्म। मतलब ये कहने का है कि भारत का हृदय प्रदेश मध्य प्रदेश अब शूटिंग का एक गढ़ बन गया है, जहां से बहुत सारे नए खिलाड़ी भी आने वाले समय में देश का नाम विश्व पटल पर रोशन करेंगे।
बिल्कुल।
हाँ, तो आप और क्या कहना चाहती हैं कि अब शूटिंग में थोड़ा सा और हम किस प्रकार से इम्प्रूव कर सकते हैं, कहाँ थोड़ी सी चूक हो जाती है जो हम कांच से, से हमें संतोष करना पड़ता है?
I guess ये चीज हम लोग बहुत टाइम से देख रहे थे कि जो शूटिंग है, शूटिंग में सिर्फ ओलंपिक में मेडल नहीं आ रहे थे और पिछली बार फिफ्टीन फिफ्टीन बच्चों का स्क्वाड गया था टोक्यो ओलंपिक्स, बट उसमें एक भी मेडल नहीं था।
हम्म।
बट यही चीजों एक्सपीरियंस से अब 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 बहुत ज्यादा सुधार हो चुका है because Paris में अभी मुश्किल से चार दिन हुए स्टार्ट हुए ओलंपिक्स और हर एक दिन मेडल आ रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात है इंडिया के लिए।
हम्म हम्म। हम्म हालांकि हमारे ऐश्वर्य प्रताप सिंह थोड़े से चूक गए, थोड़ी सी निराशा हुई, क्या कहना चाहेंगे इसे लेकर?
सो, ऐश्वर्य और मैं साथ में प्रैक्टिस करते हैं और जैसे मेरा मतलब सिर्फ ओलंपिक्स में टॉप टू जाते हैं इंडिया से और मैं भी थर्ड थी ओलंपिक्स जाने के लिए सिर्फ तीन पॉइंट से।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी। हम्म।
तो और इवन ऐश्वर्य भी सिर्फ एक पॉइंट से फाइनल के लिए रह गया।
हम्म हम्म।
तो ये सारी चीजें स्पोर्ट्स में होती रहती है। इवन जो स्वप्निल कुसाले आज जिनका उनका ब्रॉन्ज आया मेडल, उन उन्होंने एशियन गेम्स में वो फोर्थ आए थे, उनका मेडल नहीं था उसमें।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ हाँ।
तो उन्होंने उस चीज से डिसअपॉइंटमेंट ना लेके उस ओलंपिक्स के लिए काम किया। और हम लोग हमेशा, हमारा एक ही मोटो होता है कि जैसे हम लोग सिक्सटी शॉट्स का मैच खेलते हैं तो अगर एक शॉट भी हमारा गलत चला जाता है फिर भी हम उस पर ध्यान नहीं देते, हम लोग नेक्स्ट शॉट के पीछे हमारा ध्यान लगाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो वही चीज हम लोग रियल लाइफ में भी यही करते हैं कि हम लोग अगर एक कंपटीशन अच्छा नहीं किया तो हम लोग नेक्स्ट कंपटीशन देखते हैं। तो ऐसे स्वप्निल कुसाले का भी एशियन गेम्स में अच्छा नहीं किया था, लेकिन उन्होंने पेरिस को अपना गोल बनाया और उसमें जीता।
हम्म।
वैसे ही I guess ऐश्वर्य भी काफी स्मार्ट है इस चीज में और वो भी यही करेगा कि आगे, अभी उसकी एज भी कम है तो वो आगे भी और कॉम्पिटिशन्स पे ध्यान देगा।
हम्म। कहने का मतलब हार और जीत तो खेल का एक हिस्सा होते हैं, हमें बीती ताही बिसार के आगे की सुध अब लेनी पड़ेगी और और दूसरी चैंपियनशिप पर फोकस करना पड़ेगा।
यस जी, स्पोर्ट्स में हम लोग यही देखते हैं कि हम लोग रुकते नहीं हैं, हम लोग चलते जाते हैं।
हाँ।
हम लोग अगर एक चीज बिगड़ जाती है बट हम लोग उसे डिसअपॉइंटमेंट ना लेके हम लोग नेक्स्ट पे फोकस करते हैं।
बिल्कुल।
तो यस, रुकना नहीं है।
वाकई बहुत अच्छी बात आपने कही है। तो चलते चलते आप सभी शूटर्स से और आने वाले जो मैचेस हैं उनके लिए क्या कहना चाहती हैं?
बस यही बोलना चाहती हूँ सबको, जो भी अभी गए हैं शूटर्स में, मैंने उनको बहुत ही क्लोजली देखा है, हम सबने साथ में प्रैक्टिस की है, तो मुझे सबकी मेहनत पता है कि उन्होंने बहुत मेहनत की है।
हाँ। हम्म।
और I I really hope for the best कि ब्रॉन्ज अभी आया है, लेकिन नेक्स्ट उसमें अभी लड़कियों का ही मैच है and India really really deserves a medal. India को मिलना चाहिए, जिस तरीके से इन लोगों ने मेहनत की है, मैंने मेरी आंखों से देखा है, बहुत मेहनत है और पूरी चार साल की मेहनत है और इवन उससे पहले की भी।
हम्म। हम्म।
तो India really deserves a medal और I hope कि सबके मेडल आए।
हम्म हम्म। बिल्कुल, उम्मीदों लगी हुई हैं पूरे 140 करोड़ भारतवासियों की हमारे इन सभी खिलाड़ियों के साथ, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में भी हमें मेडल्स जरूर हमारे खाते में आएंगे। स्वप्निल कुसाले की बात करें तो चूंकि आप रेंज में काफी प्रैक्टिस कर रही थी उनके साथ और शूटिंग एकेडमी में भी आपका उनका सानिध्य मिला, बताइए उनके बारे में कुछ, स्वप्निल जी का खेल के बारे में, क्योंकि बहुत सारे लोग हो सकता है इससे नावाकिफ हों।
तो स्वप्निल कुसाले उनका एक्चुअली उनका जो टेम्परामेंट है वो शूटिंग के हिसाब से बहुत अच्छा है, Because वो हमेशा अपने आप को बहुत ही ज्यादा काम और कंपोज रखते हैं, जो कि शूटिंग में एक्चुअली काफी इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हाँ।
और उनके साथ मेरा काफी अच्छा बॉन्ड है। जैसे हमने बाकू में आज से डेढ़ साल पहले हम दोनों ने गोल्ड मेडल जीता था साथ में।
हम्म। अच्छा।
तो वो मेरा पहला सीनियर सीनियर वर्ल्ड कप था और उसमें मेरा उनके साथ गोल्ड मेडल था।
हम्म।
तो उस टाइम से हम लोग काफी अच्छे से जानते हैं एक दूसरे को और उस टाइम से हम लोग हर एक कंपटीशन साथ में खेले तो उनका एक्चुअली टेम्परामेंट और ये सब चीजें काफी ज्यादा अच्छी हैं और वो महाराष्ट्र से बिलोंग करते तो आई गेस महाराष्ट्र वाले तो पागल हो गए होंगे इस वक्त उनके लिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। <laughs> हाँ, मैं जब उनका मैच देख रहा था तो उनके परिवार को भी मैंने देखा, काफी मध्यम वर्गीय परिवार से हैं वो, और सभी लोग मिलकर उनका मैच देख रहे थे, चाहे उनके दादाजी हों।
यस, उनके पापा एक्चुअली स्कूल में पढ़ाते हैं और उनकी जो मदर है वो गांव की सरपंच है।
हाँ। अच्छा।
तो कोल्हापुर कोल्हापुर से वो बिलोंग करते हैं और अ, मतलब इतनी अम, छोटी जगह से आना और स्कूल से उन्होंने स्टार्ट किया था और कॉमनवेल्थ में उनकी एक्चुअली 2016 में कहीं पे उनकी रैंकिंग थी बट वो जा नहीं पाए थे।
हाँ हाँ। हम्म।
फिर एशियन गेम्स में उनका मेडल नहीं आया था।
अच्छा।
उसके बाद सीधे बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग कमबैक था उनका ओलंपिक गेम्स में।
हम्म हम्म।
तो हाँ, तो काफी काफी अच्छा है।
वाकई बहुत जी जी बहुत ही खुशी की बात है, बहुत ही गौरव की बात है जब वो स्वप्निल कुसाले जी का नाम भी अब चढ़ गया है पेरिस ओलिम्पिक की सीढ़ी पर, और अब वो आने वाले समय में भी कुछ बेहतर करके दिखाएंगे, हम ऐसी पूरी पूरी उम्मीद करते हैं। आशी, और क्या कहना चाहती हैं आप हमारे शूटिंग से जो लोग खिलाड़ी जुड़े हुए हैं उन्हें बढ़ावा मिले उसके लिए क्या कहना चाहती हैं?
बस यही बोलना चाहती हूँ कि अम, उनको पता है कि वो क्या कर रहे हैं और सब अपना बेस्ट दे रहे हैं। जिनके मेडल इवन नहीं भी आ रहे तो वो भी उनका दिख रहा है कि उन्होंने अपना बेस्ट दिया है।
हम्म।
बस यही है कि स्पोर्ट्स में 0.1 0.2 से रैंकिंग बदल जाती है।
जी।
तो जो ला रहे हैं उनके लिए मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, पर जो नहीं भी ला रही इवन उनका भी बहुत ज्यादा बड़ा अचीवमेंट है बिकॉज जिस जगह पे वो है आज अभी उस जगह जाने के लिए बहुत मेहनत लगती है।
हम्म।
तो they should they should enjoy their journey की जिस जर्नी से वो चार साल की मेहनत से आज जहाँ पे वो खड़े हुए हैं तो उसको उनको बहुत ज्यादा बढ़ावा देना चाहिए, अ, ना कि कि उनका मेडल आया या नहीं आया।
जी जी। हम्म।
और जिनका आया है उनके लिए तो बहुत ही अच्छी बात है, बट ऑब्वियसली सब जितने भी गए हैं इंडिया से काफी छोटे हैं सारे, तो आगे उनके लिए बहुत सारे साल पड़े हुए हैं और अम, हाँ, और अच्छा करेगा इंडिया आगे।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल, बहुत सारे अभी टूर्नामेंट्स अभी आएंगे तो जाहिर है कि उसमें अपना दमखम दिखाने का मौका उन्हें जरूर मिलेगा।
बिल्कुल।
चलिए आशी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और जो शूटिंग को लेकर आपने हमारे खिलाड़ियों को शुभकामनाएं दी हैं उसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.
Thank you.